Hello friends, welcome to Soumens Tech. दोस्तों, अगर आप एक गीज़र खरीदने के मूड में हो और ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि आपको एक instant geyser खरीदना है या एक storage geyser खरीदना है, वीडियो के आखिर में आपका ये कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा कि आपको instant geyser के साथ जाना है या storage geyser के साथ जाना है। वीडियो में बने रहिए। जो तीन लीटर का गीज़र होता है instant geyser, वो आपका तीन किलोवाट का होता है और जो storage geyser में छः लीटर दस लीटर होता है वो अभी स्टार्टिंग 2000 वाट से चालू हो जाता है। अब जो तीन किलोवाट का गीज़र है वो 3000 वाट का होता है और जो दो किलोवाट का गीज़र होता है वो 2000 वाट का होता है। अगर आप कंजम्पशन की बात करें तो एक हज़ार वाट एक घंटा में एक यूनिट कंज्यूम करता है, मतलब एक तीन किलोवाट वाला गीज़र एक घंटा में तीन यूनिट कंजम्पशन करेगा और जो दो किलोवाट का गीज़र है वो आपका दो यूनिट कंजम्पशन करेगा एक घंटे में। तो यहाँ आप समझ सकते हैं कि कौन सा गीज़र आपके लिए सस्ता पड़ेगा। लेकिन यहाँ भी instant geyser किसी किसी जगह पे सस्ता रहता है, देखते रहिए। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हो और मुझे पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों, जब भी आप प्लम्बर से सलाह मशवरा लोगे तो वो आपको instant geyser की तरफ ही धकेलेगा, क्योंकि जो instant geyser है इसको इंस्टॉल करना बहुत आसान होता है, ये हल्का भी होता है और जो storage geyser होता है ये बड़ा होता है बहुत और इसको इंस्टॉल करने के लिए बहुत हेवी ड्रिल का ज़रूरत होता है और इसको इंस्टॉलेशन थोड़ा हेवी बन जाता है। अब सिंग एक ही प्राइस में प्लम्बर हर वक्त यही कोशिश करता है कि हल्का वाला गीज़र को लगाने का, लेकिन जो इंस्टेंट वाला गीज़र होता है ये आपका कंजम्पशन ज़्यादा करवा देता है। क्यों? क्योंकि जब भी आप ये वाला स्टोरेज वाला गीज़र यूज़ करते हो, किसी भी ब्रांड का हो, चाहे बजाज का हो, चाहे हैवेल्स का हो, चाहे वेनास का हो, चाहे एओ स्मिथ का हो, स्टोरेज वाला गीज़र में क्या होता है, आप बाथरूम में जाने से पहले गीज़र का स्विच ऑन करते हो। अब जब आपका पानी गर्म हो जाता है तो वो ऑटो कटआउट हो जाता है। आप बाथरूम में गए और स्विच को ऑफ कर दिए, अब इसमें कंजम्पशन होने का कोई चांस ही नहीं है, करंट का स्विच ऑफ हो गया है। लेकिन जब भी आप एक instant geyser यूज़ करते हो तो जब तक आप नहाते हो तब तक instant geyser ऑन रहता है। अगर आप ज़्यादा देर तक नहाते हो तो instant geyser में बिल बहुत ज़्यादा उठ जाएगा। अब अगर आप दो तीन मिनट में नहा के निकल गए तो तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप बहुत देर तक नहाने का आपका आदत है तो ये गीज़र आपके लिए अच्छा है, इसमें स्टोरेज में पानी रहेगा और कंजम्पशन बाद में नहीं होगा। लेकिन instant geyser में बहुत देर तक नहाने से प्रॉब्लम आता है। इसमें आप क्या कर सकते हो, आप बकेट में पानी ले सकते हो। अब आप एक 10 लीटर वाला बकेट है उसमें instant geyser से पानी ले लिए तो ये सबसे सस्ता है, क्योंकि दो मिनट में आपका काम बन जाता है और आपका कंजम्पशन एकदम कम होता है। उसके बाद आप इसको ऑफ कर दिए, ये ये ऑटो कट हो गया तो आपका कंजम्पशन एकदम बंद हो गया। मतलब जहाँ पे आप बकेट में पानी निकाल के यूज़ करते हो और वहाँ पे आपका कोई मिक्सिंग नल वगैरह नहीं है, उस जगह पे instant geyser बहुत अच्छा काम करता है। लेकिन जिस जगह पे आपका मिक्सिंग नल है उस जगह पे आपको स्टोरेज गीज़र ही लेना पड़ेगा। उस जगह पे अगर आप इंस्टेंट गीज़र लेते हो तो आपका मंथली बिल बहुत बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, क्या आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? अगर नहीं हुआ तो आगे कर देता हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो गीज़र का प्रॉब्लम है ये एक ही है कि कौन सा गीज़र आप चूज़ करेंगे। इसके लिए आपको ये जानना पड़ेगा कि नहाने का टाइम कितना है। ऐसा नहीं कि कितने पर्सन आपके घर में नहाएंगे, ये आपको देखना पड़ेगा कि जितने भी पर्सन नहा रहे हैं उनका नहाने का टाइमिंग कितना है। मान लो कि अगर कोई पर्सन बकेट में पानी लेके नहाता है, यानी आपके जो बाथरूम है उसमें मिक्सिंग कल का कोई बंदोबस्त है ही नहीं, तो आप इंस्टेंट गीज़र के साथ जाइए, वो बकेट में जल्दी से पानी ले लेगा और आप स्विच को ऑफ कर दीजिए, तो यहाँ पे आपका कंजम्पशन बहुत कम होगा। अगर आप बकेट में पानी लेके नहाते हो फिर आप स्टोरेज गीज़र लेना चाहते हो तो 6 लीटर तक आप ले सकते हो। अगर आपके बाथरूम में मिक्सिंग नल है तो आपको 10-15 ऐसा लेना पड़ेगा। बड़े-बड़े होटल जहां रहते हैं वहां पे 25 लीटर का गीज़र लगा हुआ रहता है। देखिए, जितना बड़ा गीज़र आप लीजिएगा उतना आपका सेफ है, क्योंकि उसमें थोड़ा गर्म पानी रह जाता है। बाद में जब ठंडा पानी उसके अंदर जाता है तो वो पानी ठंड गर्म ठंडा मिक्स हो जाता है, लेकिन बाद में थोड़ा सा गर्म करने से दूसरा आदमी नहा सकता है। अब दोस्तों, बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि आपके जो जगह है वहाँ पे आयरन है पानी में, तो आयरन की वजह से आपका गीज़र ख़राब होता है तो आप इंस्टेंट गीज़र लोगे। ऐसा बात नहीं है। इंस्टेंट गीज़र 1 लीटर हो या 3 लीटर हो, उसमें टैंक रहता है। 3 लीटर का टैंक है इसलिए 3 लीटर का गीज़र है, 1 लीटर का टैंक है इसलिए वो 1 लीटर का गीज़र है। इसमें क्या होगा, गीज़र आपका आयरन की वजह से ख़राब तो होगा ही, उसमें पानी तो रहेगा ही और उसमें आयरन भी रहेगा जो स्टोरेज वाटर रहता है। ऐसा नहीं कि उसमें स्टोरेज वाटर नहीं रहेगा। स्टोरेज गीज़र है उसमें 6 लीटर का या 10 लीटर का या 15 लीटर का पानी रहता है और इसमें 3 लीटर का पानी रहता है, तो वो टैंक में लगा हुआ ही रहता है और उसमें आपका जो टैंक है वो छेद होने का चांस रह जाता है। तो इसमें क्या होगा, ये छेद होने से आपका खर्चा कम होगा, ये छेद होने से आपका खर्चा ज़्यादा होगा, यानी इसको रिप्लेसमेंट करने में। लेकिन ये जो करंट में आपका पैसा खा जाएगा वो आप रिकवर नहीं कर सकते हो किसी जगह से। ये आपका सस्ता पड़ता है, इसका इंस्टॉलेशन बहुत सहज है। आपका जो दीवार है वो हल्का दीवार होने पे वहाँ पे भी ये इंस्टॉल हो जाता है, क्योंकि इसमें 3 लीटर पानी रहता है। लेकिन ये वाला जो गीज़र है ये 6 लीटर, 10 लीटर, 15 लीटर, ये अच्छी तरह ड्रिल करके इंस्टॉल करना पड़ता है, क्योंकि ये बहुत भारी हो जाता है पानी गिरने के बाद और हर वक्त इसके अंदर वही पानी रहेगा। पानी तो आप निकाल नहीं पाओगे पूरा, क्योंकि हर वक्त गीज़र में पानी उतना ही रहेगा। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी आपका मन में सवाल है तो आप कमेंट करके ज़रूर मुझे पूछिएगा। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और ये क्या है, ये है इंस्टेंट 1 लीटर वाला गीज़र जिसमें आपका इंस्टॉलेशन नहीं लगता है। इसके बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, तो आपको इसका नोटिफिकेशन ज़रूर मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो पे।